दोस्तों आपका स्वागत है एक बार फिर से हमारे चैनल नोटबोर्ड में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम Class 12 संस्कृत का जो syllabus है सेशन 2023 और 24 के लिए वो देखने वाले हैं, तो आप ज़रूर वीडियो में एंड तक बने रहिए, ठीक है। तो दोस्तों तभी आपको जो है mid term exam, pre boards और बोर्ड्स का syllabus पता चल पाएगा, ठीक है। दोस्तों सबसे पहले देखते हैं mid term exam में क्या क्या आपको syllabus पढ़ना है। फर्स्ट पे क्या लिखा है, अपठित अवबोधनम, जो अनसीन पैसेज होते हैं, ठीक है, आपको वो जो आपको दिया होता है गद्य या पद्य, उसमें से आपको आंसर ढूंढ के लिखना होता है, ठीक है। तो गद्य दिया होगा आपको, ठीक है, गद्यांश दिया होगा, उसमें से आपको उत्तर लिखना होगा। सेकंड है दोस्तों रचनात्मक कार्य, इसमें आपको पत्र दिया होगा, ठीक है, आपको मंजूषा में से देख के उसमें रिक्त स्थान यानी फिलिंग द ब्लैंक्स करने हैं, ठीक है, औपचारिक या अनौपचारिक कोई सा भी हो सकता है। थर्ड है दोस्तों लघु कथा पूर्ति, छोटी सी आपको कथा दे रखी होगी, ठीक है, यानी पैसेज दे रखा होगा, एक तरीके का आर्टिकल दिया होगा, उसको जो है आपको फिलअप करना है, ठीक है, मंजूषा में से देख के। या फिर यहाँ पे लिखा है दोस्तों वार्ताला-, वार्तालापे एक पक्ष पूर्णम, यानी वार्तालाप जो होता है दोस्तों दो लोगों के बीच, तो एक आदमी की बातें लिखी होंगी, आपको दूसरे आदमी की बातें जो है लिखनी होंगी इसमें, ठीक है। फोर्थ है दोस्तों इसमें आपको हिंदी दिया होगा, उसका आपको संस्कृत में अनुवाद करना है, ठीक है। फिफ्थ में दोस्तों आपको अनुप्रयुक्त व्याकरणम, व्याकरण में आपको क्या करना है, संधि करनी है, संधि विच्छेद, संधि को जोड़ने वाला, कौन कौन सी संधि है, स्वर संधि और व्यंजन संधि आपको करनी है। छठे में दोस्तों आपको पाठ में जो आपको जो जो पाठ आपके लेसन syllabus में हैं, जो मिड टर्म के syllabus में जो जो पाठ आने वाले हैं, उसमें जो समास और विग्रह दिए गए हैं वो आपको पढ़ने हैं, ठीक है। अव्यय भाव समास, द्विगु, द्वंद्व समास, तत्पुरुष, कर्मधारय और बहुव्रीहि, ठीक है। प्रत्यय आपको करना है, प्रत्यय में कौन कौन से है दोस्तों, यहाँ पे कृत प्रत्यय के दे रखे हैं, तद्धित प्रत्यय, स्त्री प्रत्यय में कौन सा है, टाप, ये सारे आपको जो है mid term exam में पढ़ने हैं। आठवां जो है दोस्तों उपपद विभक्ति प्रयोगम, ये भी जो आपके पाठ्य पुस्तक में जो लेसन आ रहे हैं उसमें से आपको करना है। अब बुक के बुक पे आ जाते हैं दोस्तों कि कौन कौन से लेसन आपको पढ़ने हैं, ठीक है। तो पहला जो पाठ है अनुशासनम, ये आपको पढ़ना है। फिर तीसरा जो पाठ है दोस्तों मातुराज्ञा गरीयसी, ये आपको पढ़ना है। फिर चौथा पाठ है दोस्तों प्रजानुरज्जको नृप, ये आपको पढ़ना है। पांचवा जो है दोस्तों दौवारिकस्य निष्ठा। छठा पाठ सूक्ति सौरभम। ये जो छः पाँच जो मैंने आपको लेसन बताया दोस्तों, ये आपके mid term exam में आने वाले हैं। इसी में से दोस्तों प्रश्न उत्तर आएंगे, भावार्थ आप आ सकता है इसमें से, ठीक है, भावार्थ दिया होगा उसमें आपको फिलअप करना होगा, अन्वय आ सकता है दोस्तों, ठीक है, ये सारी चीज़ें इस इन लेसन्स में से आ सकती है, ठीक है। या फिर प्रसंग के अनुसार जो आपको इसका अर्थ लिखना होगा ये भी आ सकता है, या वाक्यों का संयोजन करना होगा ये भी इन सारे लेसन में से आ सकते हैं। फिर जो दूसरा जो आपका यहाँ पार्ट है दोस्तों, उसमें संस्कृत के जो साहित्य का इतिहास है उसका आपको सामान्य परिचय पढ़ना है, ठीक है। जो ग्रंथ है आपकी बुक में दिए गए हैं, जो ग्रंथ, उनके रचयिताकार कौन है, ठीक है, उनकी कौन कौन सी रचनाएं हैं, फिर महाकाव्यम, गद्य काव्यम, चंपू काव्यम, ये सब आपको पढ़ना है।
ठीक है। और जो नाट्य जो तत्व होते हैं, नाटक के जो तत्व होते हैं, उनकी मुख्य विशेषता का आपको परिचय पता होना चाहिए। तो ये जो syllabus मैंने आपको बताया दोस्तों, ये संस्कृत का syllabus है mid term exam का। ये पंद्रह सितंबर 2023 तक आपको दोस्तों कंप्लीट करना है। उसके बाद आपका mid term exam होगा, ठीक है। अब mid term exam जब खत्म हो जाएगा उसके बाद आपको क्या क्या पढ़ना है, उसके बाद दोस्तों आपको वही जो ग्रामर के टॉपिक्स हैं, पठित और बोधनम, रचनात्मक कार्य में पत्र, लघु कथा में आपको, ठीक है, भरना होगा, हिंदी का संस्कृत अनुवाद, फिर संधि दोस्तों, संधि कौन सी इसमें आएगी, विसर्ग संधि, ठीक है। मिड टर्म में आपको कौन सी पढ़नी है, स्वर और व्यंजन संधि। मिड टर्म के बाद आपको कौन सी संधि पढ़नी है, विसर्ग संधि, ठीक है। फिर समास का विग्रह करना होगा, ठीक है, ये सब चीज़ें आपको पढ़नी होंगी। समास वही है छः। फिर प्रत्यय कौन कौन से आ रहे हैं दोस्तों, तद्धित प्रत्यय आ रहे हैं। फिर स्त्री प्रत्यय में कौन सा आ रहा है, टाप और डीप, ये आपको मिड टर्म के बाद पढ़ना है। फिर उप उपपद विभक्ति प्रयोग, ये आपको मिड टर्म में भी पढ़ना था, उसके बाद भी पढ़ना है। अब बुक पे आ जाते हैं दोस्तों। मिड टर्म के बाद आपको कौन कौन से लेसन पढ़ने हैं। सातवां जो लेसन है दोस्तों, न के नापी समम गता वसुमती, ये आपको पढ़ना है। फिर नौवां लेसन है मदालसा, ये आपको पढ़ना है। फिर ग्यारहवां जो लेसन है कार्य कार्य व्यवस्थिति, ये आपको पढ़ना है। इन लेसन में से क्या क्या आएगा दोस्तों, मैंने आपको बता ही दिया था। प्रश्न उत्तर आएंगे, भावार्थ आएगा, अन्वय आएगा, ठीक है, और संयोजन करना होगा वाक्य का, प्र, प्रसंग दिया होगा उसका आपको अर्थ लिखना होगा, ये सारी चीज़ें इसमें से आएंगी। संस्कृत का साहित्य का जो इतिहास है वो भी आपको पढ़ना है। मिड टर्म में भी सेम था, आपको वो पढ़ना है। जो ग्रंथ है उनके रचयिता कार कौन है, उनकी रचनाएं कौन सी हैं, महाकाव्य, गद्य काव्यम, ठीक है, चंपू काव्यम, ये सबको पढ़ने हैं। फिर नाटक के जो तत्व हैं ये आपको पढ़ने हैं। तो ये जो मैंने आपको दोस्तों कंप्लीट syllabus बताया मिड टर्म तक का और मिड टर्म के बाद का, ये पूरा जो syllabus है दोस्तों ये आपको पंद्रह दिसंबर तक कंप्लीट करने हैं। फिर दिसंबर एंड में दोस्तों आपके प्री board exam होंगे, उसमें कंप्लीट syllabus आएगा, ठीक है। फिर दोस्तों जो आपका मेन एग्जाम होगा board exam, उसमें भी जो है कंप्लीट syllabus आने वाला है, ठीक है। तो आप समझ गए होंगे दोस्तों कि syllabus आपका किस तरीके से होने वाला है। तो यही दोस्तों आपका संस्कृत का syllabus था। ये जो अभी आप syllabus देख रहे हैं, ठीक है, ये इसके नीचे का ये जो पूरा syllabus है ये आपको मिड टर्म के बाद पढ़ना है, ठीक है दोस्तों। और ये जो मैं अभी आपको syllabus दिखा रहा हूँ ये सभी, ये आपको mid term exam के लिए पढ़ना है और ये आपको पंद्रह सितंबर तक कंप्लीट करना है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप समझ गए होंगे संस्कृत का जो syllabus है किस तरीके से होने वाला है। आपसे फिर मिलेंगे दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, see you again and thanks for watching.